आप अगर किचन में सबजी बनाने के लिए जाते हैं और वहाँ पे देखते हैं कि कोई सबजी ही नहीं है तब आपको वहाँ पर सिर्फ एक आलू दिखाई देता है तो अब आप सोचते हैं कि सिर्फ एक आलू से सबजी कैसे बनाएं तो चलिए आज हम आपको दिखाते हैं कि आप एक आलू से सब्जी कैसे बना सकते हैं तो सबसे पहले में आलू को लेंगे और उसे इस तरह से स्लाइस में काट लेंगे फिर उसे हम साफ पानी में डाल कर उसका जो इस टार्च है उसे निकाल लेंगे अब हम एक दूसरे बरतन में निकाल लेते हैं एक कटोरी बेसन इसमें डाल देते हैं स्वाद के अनुसार नमक और करर के लिए डाल देते हैं हल्दी और साथ ही से थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए डाल देते हैं लाल मिर्च पावडर अब जरूरत के अनुसार पानी डाल देते हैं और इसका एक पेश्ट तयार कर लेते हैं अब आपको कुछ इस तरह से पेश्ट तयार करना है जैसा कि आप अभी वीडियो में देख पा रहे हैं अब हम स्लाइस किये हुए आलू को लेंगे और उसे एक तरफ से बेशन में कुछ इस तरह से डीप करेंगे और इसे गरम तेल में डाल कर फ्राइ कर लेंगे जब हम आलू को तेल में डालेंगे तब तेल बहुत अधिक गरम होना चाहिए और जब हम इसे फ्राइ करेंगे तब इसे हमें लो फ्लेम पर कर देना है और आलू को गोल्डन ब्राउन होने तक हमें अच्छे से फ्राइ कर लेना है आलू फ्राइ हो चुके हैं तो चलिए अब हम मसाले की तयारी कर लेते हैं तो सबसे पहले हम एक बड़ी आकाय का प्याज लेंगे उसे रफली चॉप कर लेंगे साथ हमें एक टामाटर लेंगे तीन से चार हरी मेच लेंगे और एक मुठी धनिया पत्ता लेंगे सारे चीजों को मिक्सर में डाल लेंगे और उसे पीस लेंगे तेल को अच्छे से गरम करेंगे और जो मसालय भी हमने पिसे हैं उससे सीधा ही तेल में इस तरह स्थे डाल देंगे और इसे लो फ्लेम पर 2 मिनट तक पकाएंगे उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चमच जीरा पाउडर, एक चमच धनिया पाउडर, आदा चमच हल्दी पाउडर और दो चमच अधरक लसुन का पेश्ट और इसे लो फ्लेम पर ही 30 सेकेंड तक भूनेंगे अब हम इसमें 3 से 4 बड़े चमच दही डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक मिनट तक पकने देंगे और अब हम इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी अच्छे से क्रस करके लगातार चलाते हुए इसे भी एक मिनट तक पकाएंगे और अब हम इसमें डाल देंगे आधा कटोरी पानी और इसमें उबाल आने देंगे उबाल आ गई है तो अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक हमें नमक इसी स्टेज पर डालना है हमें नमक पहले नहीं डालना है ग्रेवी जब इतना गाढ़ा हो जाए तो जो हमने आलू को फ्राई करके रखा है उसे हम इसमें डीप कर देंगे इसे गर्मा गर्म रोटी, कचोरी, पूरी किसी के साथ भी खा सकते हैं पांच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें उसके बाद सबजी खाने के लिए तयार है कर देंगे कर देंगे कर देंगे